आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि if a missile is propelled horizontally with 20 meter per second from some height, तो कहा जा रहा है कि what is the value of radius of curvature at t is equal to दो सेकेंड पे, ठीक है। T is equal to दो सेकेंड पे आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा, that is asking from the question. Okay, so point हमारे यहाँ पे क्या होगा कि सपोज करिए कुछ हाइट से हम लोगों ने एक मिसाइल को जस्ट प्रोपेल्ड किया विथ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दे रखा आपका 20 मीटर पर सेकेंड, तो ये वाला कुछ ऐसा प्रोजेक्टाइल केस बना करके नीचे आना चाहेगा। अब बोल रखा है कि दो सेकंड पे उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर बताइए। तो सबसे पहली बात ये होगा कि दो सेकंड पे जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी वो तो कांस्टेंट रहेगा, that is 20 रहेगा। अब रही बात कि वर्टिकल वेलोसिटी क्या होगा, 20 मीटर पर सेकंड। तो वर्टिकल वेलोसिटी के लिए अगर रिलेशन लिखेंगे तो final velocity in vertical that is equal to initial velocity in vertical और प्लस का आपका जगह जी इंटू का टी, ठीक है। तो इनिशियल वेलोसिटी इन वर्टिकल तो जीरो है क्योंकि वर्टिकल में कोई वेलोसिटी है नहीं इनिशियली। जी के जगह पर लिखेंगे 10 और इंटू का जगह टाइम, that time is 2। तो वाई में जो वेलोसिटी आ गया that is equal to 20 metre per second, ठीक है। तो ये आपका वैल्यू कितना आ गया, 20 आ गया। हम लोग यहाँ के क्या इसका नेट रिजल्टेंट निकालेंगे, तो जो जो वेलोसिटी का हमारा जो नेट रिजल्टेंट आ रहा है, इनफैक्ट इसको और अच्छे से लिखें तो इस वेलोसिटी का जो हमारा नेट रिजल्टेंट आएगा वो आपका कुछ इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है। This is the net resultant of the velocity, okay. तो ये हमारा है वी नेट, और इस वी नेट का जो वैल्यू आएगा, क्योंकि दोनों परपेंडिकुलर है आपस में, तो it will be equal to the V twenty root two के बराबर, क्योंकि दोनों परपेंडिकुलर है। तो जो वी नेट हो जाएगा that is equal to under root of twenty का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी का square, that is equal to twenty root two. अब जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है, वो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है, वो होता है आपका नेट वेलोसिटी का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय आपका होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। जो आपका एक्सेलरेशन होता है वो परपेंडिकुलर होना चाहिए ऑन वी नेट पे, ऑन वी नेट पे मतलब नेट वेलोसिटी पे जो एक्सेलरेशन होना चाहिए वो परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो हमारे यहाँ पे नेट तो ये है, तो इस पे जो हमारा एक्सेलरेशन परपेंडिकुलर होगा वो आपका ये वाला होगा, ये वाला, ये वाला होगा, ठीक है, this one. अब इसका वैल्यू क्या होगा, तो इसका वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो इसका वैल्यू निकालने का तरीका क्या होगा कि सबसे पहली बात कि जी तो आपका नीचे लग रहा होगा, ठीक है, बट इस जी का हमें कंपोनेंट अगर ये वाला निकालना है तो चूंकि ये ये 20 है और ये आपका ये वाला भी वेक्टर 20 था, तो ये एंगल और ये वाला एंगल आपका 45 होगा, ठीक है, क्योंकि वेक्टर से देखें तो परपेंडिकुलर और बेस बराबर है, तो ये 45 होगा। तो अगर इस जी का कंपोनेंट तोड़ेंगे तो ये कंपोनेंट हो जाएगा जो है जी कॉस 45, ओके। तो अगर हम लोग यहाँ से आर सी निकालना चाहें तो जगह V net that is twenty root two और उसका कर लेंगे स्क्वायर और उसको डिवाइड कर लेंगे with acceleration perpendicular on the V net that is equal to g cos 45 okay. तो यहाँ से अगर सॉल्व करें तो after solving this value will be equal to ये आपका जगह 400 और इंटू का जगह 2 एंड डिवाइड में आपका जगह जी के जगह पे 10 और cos 45 1 by root two. So after solving this value will be equal to the 80 root 2 in meter and this will be our final answer. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।